हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग नेक्स्ट जो cyclic group का जो इंपॉर्टेंट थ्योरम है वो सब डिस्कस करेंगे। और ये थीम, ये थ्योरम आपको बहुत ही अच्छे से देखना पड़ेगा क्योंकि ये थ्योरम नेक्स्ट जो exercise के प्रॉब्लम है वो सॉल्व करने में बहुत काम में आएगा। तो वीडियो को अच्छे से लास्ट तक देखिए, उसके बाद अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। थ्योरम क्या बोलता है, let A be an element of order n in a group. किसी एक ग्रुप में एक एलिमेंट है ए जिसका ऑर्डर क्या है, एन है, और के कोई एक पॉजिटिव इंटीजर है। Then cyclic group generated by A to the power k equal to cyclic group generated by A to the power GCD of n k. ठीक है, जैसे मान लीजिए ए आपका कोई एलिमेंट है जिसका ऑर्डर 50 है, ठीक है, मतलब एन 50 है, तो एन अगर 50 है तो आपको बोल दिया कि A to the power fifteen, one five, fifteen का cyclic group क्या होगा, ए टू द पावर 15 से जनरेट होने वाला cyclic group क्या होगा वो निकालने को, तो आपको ये तो बहुत दिक्कत हो जाएगा। तो आप क्या कर सकते हैं, 50 और 15 का जीसीडी क्या होगा, 5 होगा, तो आप 5 का ए टू द पावर 5 का निकलने से ही हो जाएगा, ए टू द पावर 15 का निकलने का जरूरत नहीं है। ठीक है, तो मतलब क्या होता है कि cyclic group generated by A to the power क्या है equal to cyclic group generated by GCD of n k. ठीक है, और order of A to the power क्या क्या होगा, order of A to the power क्या equal to n by GCD of n k. ये जो ए टू द पावर के है इसका ऑर्डर क्या होगा, order of A to the power k मतलब order of cyclic group generated by A to the power k. ये हमने पहले ही पढ़ा था, किसी एक ग्रुप एलिमेंट का ऑर्डर और cyclic group generated by that element is the same. ठीक है, तो order of cyclic group generated by A to the power क्या है is equal to order of A to the power k. तो मतलब order of A to the power क्या इक्वल टू क्या है, n by GCD of n k. ठीक है, तो इसका प्रूफ हम नहीं देखेंगे, प्रूफ बुक में भी है, इतना ताप भी नहीं है और इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है। ठीक है, आप चाहे तो बुक से फॉलो कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल देखते हैं, for order of A equal to 30, किसी एक ग्रुप में एक एलिमेंट मान लीजिए जिसका ऑर्डर 30 है, तो मुझे निकालने को बोला है A to the power 26, cyclic group generated by A to the power 26 क्या होगा। अभी देखिए 26 और 30 का ये जीसीडी क्या होता है, 2 होता है, तो मतलब क्या होगा, cyclic group generated by A to the power 2। तो मैं अगर cyclic group generated by A to the power 2 निकाल दिया तो हो जाएगा। ठीक है, A to the power 26 cyclic group generated by A to the power 26 जो होगा वही ए टू द पावर 2 का cyclic group generated by A to the power 2 same ही होगा। ठीक है, as GCD of 26 and 30 is 2। और मुझे बोला कि order of A to the power 26 क्या होगा, order of A to the power 26 क्या होगा, n by GCD of n k. N क्या है 30 और एन के जीसीडी ऑफ एन के है 2, मतलब 15। ए टू द पावर 26 का ऑर्डर क्या होगा, 15 होगा। ठीक है, तो एक कोरोलरी होता है इस, इस थ्योरम का एक कोरोलरी निकल के आता है। क्या बोलते हैं कोरोलरी में, let order of A is n, then cyclic group generated by A is equal to cyclic group generated by A to the power j, even only GCD of n j is equal to 1। ठीक है, cyclic group generated by A जो होगा और cyclic group generated by A to the power j जो होगा वो दोनों सेम होगा। अगर क्या हुआ जीसीडी ऑफ एन और जे अगर 1 हुआ, and order of A equal to cyclic group order of cyclic group generated by A to the power j. ठीक है, ऑर्डर ऑफ ए मतलब क्या, order of cyclic group generated by A, मतलब ये दोनों का ऑर्डर सेम होगा। कब, अगर सेम वही कंडीशन जीसीडी ऑफ एन और जे अगर 1 हुआ। ठीक है, तो ये तो हो गया कोरोलरी वन। ये कोरोलरी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिए। कोरोलरी टू में क्या बोलता है, an integer k in Z N, Z N का कोई एक इंटीजर के दिया हुआ है, is a generator of Z N. Z N का जनरेटर निकालने के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कोरोलरी है। जेड एन का अगर आपको जनरेटर निकालने को बोलता है तो कैसे निकालेंगे, देखिए, an integer k in Z N is a generator of Z N if and only if GCD of n and k equal to one. मतलब वो सारा के जो एन के साथ जीसीडी करने पर वन आ रहा है, मतलब रिलेटिवली प्राइम है, एन के साथ रिलेटिवली प्राइम वाला जितना भी नंबर होगा जेड एन में वो सब जनरेटर होगा। जैसे मान लीजिए जेड सिक्स में, जेड सिक्स में सिक्स के साथ रिलेटिवली प्राइम क्या क्या है, जेड सिक्स में पहले तो हमें देखना पड़ेगा जेड सिक्स में एलिमेंट क्या क्या है। एलिमेंट क्या है, zero one two three four five, ठीक है। तो ये सिक्स एलिमेंट्स में से सिक्स के साथ रिलेटिवली प्राइम कौन कौन है, वन और फाइव, बाकी सब तो रिलेटिवली प्राइम नहीं है। मतलब cyclic group generate by one is equal to cyclic group generate by five which is equal to Z six, मतलब वन और फाइव जो है जेड सिक्स का जनरेटर होगा, ठीक है। ऐसे करके आप निकाल सकते हैं कितना जनरेटर होगा। फिर आता है दूसरा थ्योरम, ए सब ग्रुप हो गए। अभी जो नेक्स्ट तीन थ्योरम हम प्रूव करेंगे तीनों को मिला के बोलता है fundamental theorem of cyclic group, ठीक है। मैं अलग अलग करके दिया हूँ, एक साथ नहीं दिया हूँ ताकि आपको समझने में आ, मतलब दिक्कत ना हो। तो अच्छे से देखिए, fundamental theorem of cyclic group बोलते हैं ये। नेक्स्ट जो तीन थ्योरम होगा तीनों को मिला के। पहला थ्योरम क्या बोलता है, a sub group of a cyclic group is cyclic. किसी एक cyclic group का जो सब ग्रुप होगा वो भी एक cyclic group होगा, ठीक है। तो देखते हैं, प्रूफ देखते हैं। <clears throat> Let G equal to cyclic group generated by A. G equal to एक cyclic group बोला, cyclic group का सब ग्रुप cyclic group हो रहा है कि नहीं वो देखना है। तो जी एक cyclic group है मान लिया, मतलब जनरेटेड बाय कोई एक एलिमेंट है। Let H is a sub group of G, H कोई एक सब ग्रुप है। अभी मुझे चेक करना है कि एच जो है वो साइक्लिक होगा कि नहीं। एच लेकिन जी का सब ग्रुप है, ठीक है। If H equal to E, H अगर आइडेंटिटी हुआ देन वी आर डन, क्योंकि एक ही एलिमेंट वाला जो जितना भी है, मतलब आइडेंटिटी तो एक ही एलिमेंट है, एक ही एलिमेंट वाला अगर कोई भी सब ग्रुप है वो हमेशा साइक्लिक ही होता है, ठीक है, ट्रिवियल सब ग्रुप जो होता है। तो मान लिया कि H not equal to E, ठीक है, एच अगर नॉट इक्वल टू ई हुआ, members of H will be powers of A. H क्या है, एच ये जी का सब ग्रुप है और जी का एलिमेंट कैसा है, A to the power N के फॉर्म में, मतलब ए के पावर में है। तो एच का एलिमेंट भी क्या होगा, एच में भी जी का ही एलिमेंट होगा, तो एच का एलिमेंट भी किस फॉर्म का होगा, ए के पावर के फॉर्म में। Let m be the least positive integer such that a to the power m belongs to H. मान लिया कि एम कोई एक लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर है such that a to the power m belongs to H, a to the power m जो है वो एच में बिलोंग कर रहा है। मान लिया कि एम कोई एक लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर है, तो हम लोग क्या क्लेम करते हैं कि H equal to cyclic group generate by A to the power m, ये हम क्लेम करते हैं, इसको हम अभी प्रूव करेंगे, ठीक है। ये अभी तक प्रूव नहीं हुआ है, इसको हम प्रूव करेंगे। H equal to cyclic group generate by A to the power m. Let x belongs to H, मान लिया कि एक्स एच का कोई एक एलिमेंट है, then x equal to A to the power k है फॉर सम के, कोई के के लिए A to the power k equal to x होगा, ठीक है, क्योंकि इसका एच का एलिमेंट किस फॉर्म में है, ए के पावर के फॉर्म में है, ठीक है।
तो देखिए by division algorithm, division algorithm क्या बोलता है, डिवीजन एल्गोरिथम ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, लेकिन डिवीजन एल्गोरिथम क्या बोलता है कि मतलब, अ, एम तो क्या लीस्ट एलिमेंट है, ठीक है, तो एम इंटू कोई एक इंटीजर का मल्टीपल प्लस आर करने पे क्या आएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको बोल दिया कि टेन, और टेन मतलब मान लीजिए टेन के है और, अ, थ्री मान लीजिए आपका एम है, एम तो लीस्ट नंबर है, तो एम कैसे छोटा होगा, तो कोई दो नंबर एक दूसरे से छोटा होने से पहले वाले के साथ किसी एक इंटीजर को मल्टीपल करने के बाद और एक आर इंटू करने, ए, ए, ऐड करने से के आ जाएगा, ठीक है। यही होता है डिवीजन एल्गोरिथम। जैसे मान लीजिए K equal to ten, M equal to three, तो एम इंटू थ्री मतलब three into three plus one करने पे क्या आएगा, टेन आएगा, ठीक है। वही है डिवीजन एल्गोरिथम। और ये जो आर होगा, ये आर हमेशा एम से छोटा होगा, ये आर हमेशा एम से छोटा होना पड़ेगा, ठीक है। वन, एम था मेरा थ्री, लास्ट में वन आया था, एग्जाम्पल से ही देख सकते हैं, ठीक है। तो हमेशा याद रखिए ये आर जो है वो एम से छोटा होना पड़ेगा। तो इसमें से मुझे क्या मिला, R equal to K minus M Q. तो फिर हम दोनों साइड में ए को, ए का पावर ले लेने से A to the power R equal to A to the power K minus M Q, इसको हम क्या लिख सकते हैं, A to the power K into A to the power minus M Q, ठीक है। लेकिन मुझे क्या मालूम है, ए टू the power के जो है वो क्या है, एच का एलिमेंट है, X equal to A to the power K which is belongs to H, A to the power K जो है वो एच का एलिमेंट है, और A to the power M, H equal to cyclic group generate by A to the power M है, sorry A to the power M जो है वो एच का एलिमेंट है, मतलब ए टू the power M का जो भी पावर होगा वो भी एच का एलिमेंट होगा, एच एक सब ग्रुप है, ठीक है, इसलिए ए टू the power M का जो पावर होगा वो भी एच का एलिमेंट होगा, मतलब ये दोनों एलिमेंट एच का एलिमेंट है, दोनों एलिमेंट अगर एच का एलिमेंट है तो ए टू the power are भी एच का एलिमेंट होगा, ए टू the power are मुझे एच का एलिमेंट मिल गया, लेकिन ये कॉन्ट्राडिक्शन है, क्यों देखिए आर जो है ए टू the power are जो है वो एच का अगर एलिमेंट हो गया, लेकिन मुझे क्या मालूम था M is the least element, least positive integer such that A to the power M belongs to H. M एक ऐसा लीस्ट एलिमेंट था, ये सबसे लीस्ट एलिमेंट था जो जिसका पाव-, ए का पावर करने से एच में बिलोंग कर रहा है, लेकिन आर एम से भी छोटा ऐसा मिल रहा है जो एच में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो ये, ये क्या हो जाएगा, आर एक पॉजिटिव इंटीजर नहीं हो सकता है, लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर नहीं हो सकता आर, मतलब आर क्या होगा, जीरो होगा, आर का वैल्यू क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है, ठीक है। तो आर अगर जीरो हो गया, आर जीरो हो जाने से इसमें से हम क्या लिख सकते हैं, K equal to M Q, K equal to M Q, तो X equal to A to the power K which is equal to A to the power M Q, ठीक है। तो any member of H is the power of A to the power M, मतलब ए टू the power M में एक्स को एक आर्बिट्ररी एलिमेंट लिया था मैं एच का, और वो किसके फॉर्म में आ गया, ए टू the power M के पावर के, ए टू the power M के किसी पावर के फॉर्म में आ गया, मतलब H is the cyclic and generated by A to the power M. H किससे जनरेट हो रहा है, ए टू the power M से जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें क्या प्रूव किया, कोई एक, अ, ग्रुप अगर cyclic group है तो उसका सब ग्रुप जो होगा वो भी cyclic group हो, साइक्लिक सब ग्रुप होगा, ठीक है, मतलब cyclic group होगा।
तो अभी देखिए दूसरा थ्योरम क्या बोलता है, converse of Lagrange theorem holds for finite cyclic group. Lagrange theorem क्या वो होता है, ये हमने पिछले वीडियो में बोला था, cyclic group का जो पहला वीडियो है उसमें। ये दूसरा वीडियो, इसमें क्या बोलता है, cyclic converse of the Lagrange theorem holds for finite cyclic group. और इसको हम और कैसे लिख सकते हैं, if a cyclic group G has order n, then for any divisor of n G has a sub group. ठीक है, लैग्रांज थ्योरम क्या बोलता था, किसी एक ग्रुप के लिए को, अगर किसी एक ग्रुप का कोई एक सब ग्रुप जो हो, सब ग्रुप का जो ऑर्डर होगा वो ग्रुप का ऑर्डर को डिवाइड करेगा। ठीक है, अभी इन, तो इसका कॉन्वर्स क्या होगा, अगर किसी ग्रुप का जो डिवाइजर होगा उस डिवाइजर के ऑर्डर का एक सब ग्रुप मुझे मिलेगा। ठीक है, तो इसमें क्या बोलता है, if a cyclic group G has a order n, then for any divisor of n G has a sub group. ठीक है, चलिए इसका प्रूफ देखते हैं। Let G equal to cyclic group generated by A, order of G equal to n मान लिया। ऑर्डर ऑफ जी अगर एन हुआ तो ऑर्डर ऑफ ए भी क्या होगा, एन होगा, क्योंकि G is generated by A. ठीक है, suppose M divides N, M मान लिया कि एन को डिवाइड कर रहा है, एम अगर एम को एन को डिवाइड कर रहा है तो मुझे क्या देखना था, एन का जितना भी डिवाइजर होगा उस ऑर्डर का एक सब ग्रुप मुझे मिलेगा। ठीक है, तो मान लिया कि एम एन को डिवाइड कर रहा है तो मुझे देखना है कि एम ऑर्डर का एक सब ग्रुप मिलेगा कि नहीं। We show there exist a sub group of G of order M, M order का जी का एक सब ग्रुप मुझे मिलेगा कि नहीं वो देखना है, यही थ्योरम है। ठीक है, as M divides N, N equal to M K for some K. क्यों देखिए एम अगर एन को डिवाइड कर रहा है, जैसे मान लीजिए फाइव टेन को डिवाइड कर रहा है, तो हम कैसे क्या बोल सकते हैं, ten equal to five into two, ये टू मुझे मालूम नहीं है, टू कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो N equal to M K, M into कुछ करने के बाद एन आएगा, एम अगर एन को डिवाइड कर रहा है। ठीक है, ये तो मालूम हो गया। उसके बाद देखते हैं let H equal to cyclic group generated by A to the power K. H जो है वो cyclic group generated by A to the power K है, ये हमने मान लिया। मान लिया कि H equal to cyclic group generated by A to the power K, then order of H equal to order of A to the power K. ठीक है, ये हमें मालूम है एच का ऑर्डर जो होगा वो cyclic group generated by A to the power K का ऑर्डर होगा, और इसका ऑर्डर जो होता है वो एलिमेंट का ऑर्डर के इक्वल होता है। ठीक है, we show that order of A to the power K equal to M, order of A to the power K का जो मतलब ऑर्डर होगा, ये एक सब ग्रुप है, तो इसका ऑर्डर अगर मैं एम दिखा दिया तो मुझे एक सब ग्रुप मिल गया जिसका ऑर्डर एम था, एम का ऑर्डर का एक सब ग्रुप मुझे मिल गया और मुझे वही चाहिए। तो अभी हम क्या शो करेंगे, ए टू the power के का जो ऑर्डर होगा वो एम होगा। अभी देखिए A to the power K whole power M equal to A to the power K M which is equal to K M equal to क्या है, एन है। के एम इक्वल टू इधर पे कहाँ लिखा था, <clears throat> के एम इक्वल टू एन है, तो A to the power N equal to E.
As order of A equal to N, ठीक है। Now let A to the power K T equal to E. मान लिया कि अभी A to the power K M equal to E मिल गया मुझे, मैं मान लिया कि A to the power K T equal to E, कोई एक दूसरा टी के लिए A to the power K T equal to E है, तो A to the power K T अगर ई है तो ऑर्डर ऑफ ए क्या होगा, के टी को डिवाइड करिए, ये हमने पहले से ही मालूम है। ए का पावर का कुछ, कुछ पावर करने के पे अगर ई आ रहा है तो ऑर्डर ऑफ ए क्या होगा, के टी को डिवाइड कर रहा होगा। तो ऑर्डर ऑफ ए क्या है, एन, एन के टी को डिवाइड कर रहा होगा, और एन इक्वल टू क्या है, एम के, एम के के टी को डिवाइड कर रहा होगा, तो के के कैंसिल हो जाएगा, तो एम टी को डिवाइड कर रहा होगा, मतलब एम टी को डिवाइड कर रहा है मतलब क्या है, एम जो है वो टी से छोटा या फिर टी का इक्वल हो सकता है, टी से बड़ा कभी नहीं हो सकता है, ठीक है। तो मतलब क्या है, M is the least element such that A, A to the power K whole to the power M equal to E आ रहा है, मतलब M is the least element such that A to the power K whole to the power M करने पे ई आ रहा है, एम से छोटा ऐसा कुछ एलिमेंट नहीं मिल सकता जिसका ए टू द पावर के का पावर करने पे ई आएगा, ठीक है, क्योंकि टी हम आर्बिटरी कुछ एलिमेंट लिया था और टी मुझे क्या मिल गया, एम से बड़ा या फिर एम का इक्वल, एम से छोटा नहीं हो सकता है, तो मतलब क्या मिला मुझे, और यही कि, किसका डेफिनेशन है, ऑर्डर का, ए टू द पावर के का जो ऑर्डर होगा वो क्या होगा, एम होगा, ठीक है। फिर देखते हैं तीसरा थ्योरम, ये fundamental theorem of cyclic group का तीसरा थ्योरम है, ये तीनों थ्योरम मिलके fundamental theorem of cyclic, cyclic group बनेगा, ठीक है। For each positive divisor of N से के, मान लीजिए कि कोई एक पॉजिटिव डिवाइजर के, एन का कोई एक पॉजिटिव डिवाइजर के है, the group G equal to cyclic group generated by A has exactly one sub group of order K, namely cyclic group generated by A to the power N by K, ठीक है। अभी तो हमने इस थ्योरम में क्या पढ़ा कि अगर जी है, जी कोई एक ग्रुप है और उसका एक पॉजिटिव, अ, एन, एन ऑर्डर का कोई एक ग्रुप है और उसका प-, कोई एक पॉजिटिव डिवाइजर है, तो उस ऑर्डर वाला एक सब ग्रुप मुझे मिलेगा, एटलीस्ट एक सब ग्रुप मुझे मिलेगा। लेकिन इसमें हम पढ़ेंगे कि उस ऑर्डर वाला एक ही सब ग्रुप मुझे मिलेगा, मतलब दो नहीं मिल सकता, तीन नहीं मिल सकता, मतलब यूनिक सब ग्रुप होगा, ठीक है। उस ऑर्डर का यूनिक सब ग्रुप मुझे मिलेगा, इस थ्योरम में हम वो पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। We will show that cyclic group generated by A to the power n by k is the one and only subgroup of G equal to cyclic group generated by A of order k. Order k का यही एक सब ग्रुप मिलेगा, ठीक है, यही एक सब ग्रुप मिलेगा जो ऑर्डर k का होगा, ठीक है। Now cyclic group generated by A to the power n by k equal to n by GCD of n और n by k, ये दोनों, ये तो हमने पहले, ये अभी जो पहला जो थ्योरम, इस लेक्चर का पहला जो थ्योरम था उसमें से हमें क्या लिख सकते हैं, cyclic order of cyclic group generated by A to the power n by k is equal to n by GCD of n and n by k. तो GCD of n and n by k क्या होता है, n by k होगा, ठीक है। GCD of n and n by k क्या होगा, n by k होगा, तो n by n by k क्या होगा, k हो जाएगा, ठीक है। तो इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, के। इसका ऑर्डर तो मुझे क्या मिल गया, मुझे दिख-, दिखाना है कि यही एक ही, अ, सब ग्रुप है जो के ऑर्डर का होगा। Now let H be any sub group of G equal to cyclic group generate by A of order K. G, अ, मतलब एच में कोई दूसरा एक सब ग्रुप मिल गया, इसका ऑर्डर तो के है ही है, मुझे दिखाना है कि के ऑर्डर का यूनिक सब ग्रुप मुझे मिलेगा। तो मैं मान लिया कि एच कोई एक दूसरा सब ग्रुप है जिसका ऑर्डर के है। We know H equal to cyclic group generate by A to the power m. H क्या है, वो cyclic group generate by m होगा, where m is the divisor of n. ये हमने पहले ही बोला था कि किसी एक cyclic group का अगर सेकंड, सेकंड जो रिजल्ट था उसमें हमने क्या पढ़ा था कि एच अगर कोई एक सब ग्रुप है किसी cyclic group का, तो वो एक किसी, अ, मतलब लिस्ट जो नंबर होगा जो ए टू the power m का cyclic group का, मतलब cyclic group of generated by A to the power m equal to H होगा, ठीक है, कोई एक एम के लिए। और एम जो है वो क्या होना पड़ेगा, डिवाइजर होना पड़ेगा एन का। अभी देखिए एम जब डिवाइजर है तो GCD of n and m क्या होगा, एम होगा, क्योंकि एम डिवाइजर है। And k equal to order of A to the power m, k equal to order of A to the power m which is equal to n by GCD of n m. Order of A to the power m equal to क्या, पहला थ्योरम से हमें क्या मालूम चलता है, n by GCD of n and m, और एन एन एम का जीसीडी क्या है, एम, तो एन बाई एम होगा, तो k equal to n by m होगा, ठीक है। तो n by m equal to अगर क्या हुआ तो एम इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, n by k, m equal to क्या लिख सकते हैं, एन बाई के, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, H equal to A to the power n by k, ठीक है। तो मैं मान लिया था कि एच जो है वो कोई ऑर्डर का कोई एक आर्बिट्ररी सब ग्रुप लिया था जो के ऑर्डर का होगा, और मुझे क्या मिल गया, एच, वही सब ग्रुप मिल गया, वही सब ग्रुप मुझे एच मिल गया, मतलब एक ही सब ग्रुप। इससे हमें क्या मालूम चलता है कि एक ही सब ग्रुप के ऑर्डर का इस फॉर्म का होगा, मतलब इस के ऑर्डर का एक ही सब ग्रुप, ये वाला सब ग्रुप ही मुझे मिल गया साइक्लिक सब ग्रुप, ठीक है। उसके बाद इसका एक कोरोलरी देखते हैं। For each positive divisor k of n, the set cyclic group generated by n by k is the unique subgroup of Zn of order k and these are the only subgroups, ठीक है। अभी क्या बोलता है कि for each positive divisor k of n, n का Zn का ऑर्डर क्या होगा, n होगा। और इसमें हमने क्या पढ़ा है कि कोई भी डिवाइजर के लिए जी का जो ऑर्डर होगा, जी का जो ऑर्डर होगा, इसमें हमने क्या पढ़ा, जी का जो ऑर्डर होगा उसका कोई भी डिवाइजर के के लिए यूनिकली एक सब ग्रुप मिलेगा, ठीक है। तो जेड एन के लिए वो वाला सब ग्रुप क्या होता है, cyclic group generate by n by k, ठीक है, ऑफ ऑर्डर के। तो for each positive divisor k of n, the set cyclic group generate by n by k is the unique subgroup of Z n of order k and these are the only subgroups. और यही क्योंकि यूनिक होता है तो यही सब ग्रुप मुझे मिलेगा जेड एन का। जैसे मान लीजिए एग्जांपल एक देखते हैं, जेड टेन, जेड टेन का ऑर्डर, जेड टेन का वो आ, मतलब कितने ऑर्डर, कौन कौन से ऑर्डर का एलिमेंट होगा, जो जो मतलब डिवाइजर जितना होगा, टेन का डिवाइजर जितना होगा उस उस ऑर्डर का मुझे सब ग्रुप मिलेगा। जैसे टेन को टेन से डिवाइड जाता है तो टेन ऑर्डर का सब ग्रुप क्या होगा, cyclic group generate by one, वो क्या होगा, जेड टेन खुद, खुद होगा। और टेन को और किससे डिवाइड जाता है, फाइव, फाइव एक टेन का डिवाइजर है, तो फाइव ऑर्डर का क्या होगा, ten by five, n by k मतलब टेन बाई फाइव, मतलब cyclic group generate by two.
ये हो गया फाइव ऑर्डर का। फिर होता है टू ऑर्डर का। टू ऑर्डर का मतलब टू ऑर्डर का कैसे निकालेंगे, cyclic group generate by n by two, मतलब five, cyclic group generate by five, और ये हो गया टू ऑर्डर का। और वन ऑर्डर का जीरो, आइडेंटिटी एलिमेंट सेट, ठीक है। तो इस तरीके से आज का वीडियो खत्म होता है। Thank you.